आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और इस खास वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 8 के गणित प्रश्नावली 2.1 का हल। प्रश्न है इसमें कुल टोटल 12 प्रश्न है। निम्न समीकरणों का हल ज्ञात कीजिए। तो इसमें हम पक्षांतरण विधि से इस प्रश्नावली के सभी प्रश्नों को हल करने वाले हैं। ये जो दे रखे हैं सभी समीकरण, इनका हमें हल ज्ञात करना है। यानी कि इसमें जो चर दे रखा है एक्स, वाई, ये जेड, एक्स, एक्स, ये वाले टी, इन सभी के हमें मान ज्ञात करना है। तो ये छः सवाल इस वाले पेज पे और छः सवाल हमारा अगले पेज पर, ये वाले जो पेज नंबर 27 और 28 पर 2.1 जो प्रश्नावली वो दी गई है। तो इन 12 ही सवाल को हम इस वीडियो में सोल्व करने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। कक्षा 8 की गणित का ये प्रश्नावली है 2.1 और पक्षांतरण विधि से इन समीकरणों को हल करेंगे। तो सवाल हल करने से पहले पक्षांतरण के जो नियम है वो हम देख लेते हैं। पक्षांतरण के नियम, तो पहला नियम है कि बराबर से इस वाली साइड में बाईं तरफ प्लस की जो संख्या है वो दाईं तरफ ले जाएंगे तो माइनस की बनेगी, माइनस वाली संख्या बराबर से इधर लाएंगे तो प्लस की संख्या बनेगी, गुणा वाली संख्या इधर लाएंगे तो भाग में और भाग वाली संख्या इधर लाएंगे तो गुणा में। इसी प्रकार से हम दाईं ओर से बाईं ओर आएंगे तो बाकी की जो संख्या हो वो प्लस में बनेगी, जोड़ वाली माइनस में, भाग वाली गुणा में और गुणा वाली भाग में आएगी। तो ये पक्षांतरण के नियम है, बाई टीपी के जो नियम है वो हमें याद रखने चारों ही। तो सबसे पहला सवाल है इसमें x माइनस दो बराबर सात, इसमें हमें x का मान ज्ञात करना है। तो इन माइनस के दो को हम यहाँ से हटाएंगे, या माइनस का दो इस यहाँ से पक्षांतरण होगा तो बराबर से इधर आएगा तो ये प्लस में बनेगा। तो x बराबर आएगा सात प्लस दो, यानी कि x का मान आया इसमें नौ। तो ये इस समीकरण का हल है, यानी कि इसमें x बराबर हम नौ रखेंगे तो नौ में से दो घटाने पर इसका उत्तर सात आएगा। इसी प्रकार से सवाल नंबर दो, y प्लस तीन बराबर दस, इसमें हम तीन का पक्षांतरण करेंगे। जो x के अलावा जो संख्या है, y के अलावा जो संख्या है, इन सभी को हम यहाँ से हटाएंगे। प्लस के तीन पक्षांतरण करेंगे तो ये माइनस के तीन बनेंगे, तो y बराबर आएगा दस माइनस तीन, दस में से तीन घटाएंगे तो आंसर आएगा इसका सात। तो y का मान आया इसमें सात, यानी कि समीकरण जो सवाल नंबर दो है इसमें y बराबर सात रखेंगे तो सात और तीन बराबर में उत्तर आएगा दस। सवाल नंबर तीन है छः बराबर जेड प्लस दो, इसमें हमें जेड का मान ज्ञात करना है तो इस दो को हम यहाँ से हटाएंगे। प्लस के दो का हम पक्षांतरण करेंगे तो ये माइनस के दो बनेंगे, तो छः माइनस दो बराबर जेड, छः में से दो गए तो आंसर बचेंगे इसमें चार, यानी कि जेड का मान इसमें आया चार। इस वाले सवाल में हम जेड बराबर चार रखेंगे तो चार में दो जोड़ने पर इसका आंसर छः आएगा। सवाल नंबर चार, सवाल नंबर चार है तीन बटा सात, तीन बटा सात प्लस एक्स बराबर सत्रह बटे सात। इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले तीन बटा सात का पक्षांतरण करेंगे तो ये प्लस की संख्या बराबर से इधर आएगी तो माइनस में, तो प्लस के तीन बटा सात बराबर से इधर आएंगे तो माइनस के तीन बटा सात। इसको हम घटाएंगे सत्रह बटे सात में से, तो दोनों के लघुत्तम लेंगे, सात और सात के लघुत्तम आ जाएंगे सात। जब हर एक जैसे हो तो ऊपर वाली अंश वाली संख्या को हम वैसे वैसे ही लिख लेते हैं। तो x बराबर आएगा लघुत्तम में सात और सात का भाग सात में एक बार, एक को सत्रह से गुणा करेंगे तो सत्रह माइनस सात का भाग सात में एक बार, फिर एक को तीन से गुणा करेंगे तो तीन, तो सत्रह में से तीन घटाएंगे तो आंसर बचेंगे यहाँ पे चौदह। फिर चौदह में लघुत्तम सात का भाग देंगे तो ये दो बार जाएगा, यानी कि x का जो मान आया वो दो आया, तो x बराबर दो इसका आंसर होगा। फिर सवाल नंबर पाँच, सवाल नंबर पाँच है छः एक्स बराबर बारह, इसमें हमें x का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ से छः को हटाएंगे, ये छः इसके गुणा में इधर आएंगे तो भाग में, तो x बराबर आएगा बारह बटा छः, यानी कि छः में हमने दो, बारह में हमने छः का भाग दिया तो दो बार गया, तो x बराबर दो इसका आंसर होगा। सवाल नंबर छः, टी बटा पाँच बराबर दस, इसमें हमें टी का मान ज्ञात करना है। तो इसके बटे में जो संख्या है भाग में पाँच, इसको हम यहाँ से हटाएंगे। भाग वाली संख्या बराबर से इधर आती है तो गुणा में चली जाती है, तो टी बराबर आ जाएगा दस इंटू पाँच, तो टी का मान आया दस इंटू पाँच यानी कि पचास। तो टी बराबर अगर आप पचास रखेंगे और पाँच का भाग देंगे इसका आंसर दस आएगा। फिर सवाल नंबर सात, दो एक्स बटा तीन बराबर अठारह। सबसे पहले इस तीन को हम यहाँ से हटाएंगे, तीन इसके भाग में बराबर से इधर आएंगे तो गुणा में, तो दो एक्स बराबर बनेंगे अठारह इंटू तीन, तो दो एक्स बराबर अठारह इंटू तीन। फिर इस दो को भी यहाँ से हटाएंगे, पक्षांतरण करेंगे, दो इसके गुणा में इधर आएगा तो इसके भाग में, तो दो इंटू तीन, ये अठारह इंटू तीन और बटे में आ जाएंगे दो, तो दो के पहाड़े से अठारह कटेंगे इसमें नौ बार, फिर नौ को गुणा करेंगे तीन से तो ये आएगा सत्ताईस, तो x का मान आया इसमें सत्ताईस। इसी प्रकार से सवाल नंबर आठ देखते हैं। सवाल नंबर आठ है एक पॉइंट छः बराबर वाई बटे एक पॉइंट पाँच, इसके जो भाग में संख्या है एक पॉइंट पाँच, हम इसको यहाँ से हटाएंगे तो पक्षांतरण करेंगे, बराबर से इधर आएगा तो गुणा में, तो एक पॉइंट पाँच इंटू एक पॉइंट छः, ये दोनों संख्याओं का गुणा करेंगे तो पंद्रह को हम डायरेक्ट ही सोलह से गुणा करेंगे, फिर एक दशमलव इस संख्या का और एक दशमलव इस संख्या का, यानी कि जो भी उत्तर आएगा पंद्रह इंटू सोलह करने के बाद उसमें हम दो अंक छोड़ के दशमलव वापस लगा देंगे, तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा इसमें दो दशमलव चार जीरो, ये आया वाई का मान। सवाल नंबर नौ, सात एक्स माइनस नौ बराबर सोलह, इसमें हमें एक्स का मान ज्ञात करना है।
<clears throat> X का मान ज्ञात करने के लिए हम नौ का पक्षांतरण करेंगे तो नौ माइनस में बराबर से इधर आएंगे तो वो प्लस में बनेंगे, तो ये हो जाएंगे सत्रह, नौ प्लस सोलह, ये आया सात एक्स बराबर नौ प्लस सोलह यानी कि पच्चीस। एक्स का मान ज्ञात करने के लिए हम इस सात को भी यहाँ से हटाएंगे तो ये सात इसके गुणा में इधर आएंगे तो भाग में, तो पच्चीस में हम भाग देंगे सात का, ये एक अभाज्य संख्या है तो पच्चीस बटा सात इसका आंसर होगा। अब देखते हैं हम सवाल नंबर दस। सवाल नंबर दस है इसमें चौदह वाई माइनस आठ और बराबर में है तेरह। इसमें हमें वाई का मान ज्ञात करना है, तो वाई का मान ज्ञात करने के लिए हम यहाँ से इस आठ को और चौदह को हटाएंगे। ये माइनस के आठ बराबर से इधर में आएंगे तो पक्षांतरण होके प्लस के आठ बनेंगे और तेरह में अगर हम आठ जोड़ेंगे तो इसका आंसर इक्कीस होगा। तो ये होगा चौदह वाई बराबर इक्कीस। हमें वाई का मान ज्ञात करना है तो इस चौदह को भी हम यहाँ से हटाएंगे तो वाई बराबर आ जाएगा हमारा इक्कीस बटा चौदह। ये सात के पार से कट जाएंगे इक्कीस तीन बार और चौदह कटेंगे दो बार, तो इसका जो आंसर होगा वो तीन बटा दो होगा। तो वाई का मान आया हमारे पास में तीन बटा दो। इसी प्रकार से सवाल नंबर ग्यारह, सवाल नंबर ग्यारह है सत्रह प्लस छः पी बराबर नौ। हमें इसमें पी का मान ज्ञात करना है तो हम सत्रह का पक्षांतरण करेंगे तो सत्रह प्लस की संख्या बराबर से इधर आएगी तो माइनस में बनेगी, तो ये हो जाएगा छः पी बराबर नौ माइनस सत्रह। तो ये लिखा हमने छः पी बराबर नौ माइनस सत्रह, तो छः पी बराबर नौ में से सत्रह गए तो माइनस के आठ, और पी बराबर मान ज्ञात करना है तो इस छः को यहाँ से हटाएंगे तो ये माइनस के आठ और बट्टे में आ जाएंगे छः, फिर आठ और छः को हम दो के पार से काटेंगे, आठ कटेंगे हमारा चार बार और छः कटेंगे तीन बार। ये माइनस के आठ से तो माइनस का चार बट्टे में तीन, तो पी का मान आ जाएगा इसमें माइनस का चार बटे तीन। इसी प्रकार से जो सवाल नंबर बारह है वो हम देखते हैं। एक्स बट्टा तीन प्लस एक बराबर सात बटे पंद्रह। सबसे पहले हम इसमें इस एक का पक्षांतरण करेंगे, ये एक प्लस का बराबर से इधर आएगा तो माइनस में, तो एक्स बटा तीन बराबर सात बटे पंद्रह और माइनस में आएगा एक। लघुत्तम लेके इसको हल करेंगे तो पंद्रह और एक का जो एलसीएम है वो आएगा इसमें पंद्रह, तो पंद्रह का भाग पंद्रह में एक बार जाएगा, एक को गुणा करेंगे सात से तो सात आएगा, फिर माइनस बीच में एक का भाग देंगे पंद्रह में पंद्रह बार, पंद्रह को एक से गुणा करेंगे तो पंद्रह आएगा। तो यहाँ जो आंसर आएंगे वो एक्स बटा तीन बराबर सात माइनस पंद्रह बटे पंद्रह आएगा, यानी कि एक्स बटा तीन बराबर में आएगा सात में से पंद्रह गए तो माइनस के आठ और बटे में लघुत्तम के पंद्रह। एक्स का मान ज्ञात करना तो इस तीन को भी हम यहाँ से हटाएंगे, तीन इसके भाग में बराबर से इधर आएंगे तो गुणा में, फिर तीन और पंद्रह को हम तीन के पार से काटेंगे तो तीन के पार से तीन एक बार कटेगा और पंद्रह कट जाएंगे पाँच बार, तो ये x बराबर आ जाएगा हमारा माइनस के आठ बटे पाँच। तो ये x का मान आया माइनस का आठ बटे पाँच। फिर इसके दो उदाहरण हैं वो भी हम देख लेते हैं। उदाहरण नंबर एक, उदाहरण नंबर एक है इसमें दो एक्स माइनस तीन बराबर सात, फिर इसमें हम तीन का पक्षांतरण करेंगे तो दो एक्स बराबर हो जाएगा सात प्लस तीन यानी कि दस। एक्स का मान ज्ञात करने के लिए हम दो को हटाएंगे, दो इसके गुणा में इधर आएंगे तो भाग में, तो x बराबर हो जाएगा दस बटे दो यानी कि x का मान आया पाँच। इसी प्रकार से हम उदाहरण नंबर दो को भी हल करेंगे। उदाहरण नंबर दो है हमारे पास साथ में, हल कीजिए दो वाई प्लस नौ बराबर चार। इसमें हम नौ का पक्षांतरण करेंगे सबसे पहले, तो नौ प्लस में बराबर से इधर आएंगे तो माइनस में, तो चार में से नौ गए तो माइनस के पाँच, तो दो वाई बराबर हमारा जो आगे स्टेप बनेगी वो दो वाई बराबर माइनस के पाँच। इस दो को भी हम यहाँ से हटाएंगे, दो इसके गुणा में बराबर से हम इधर लाएंगे तो ये आ जाएंगे इसके भाग में, तो y बराबर आएगा माइनस का पाँच बटे दो। तो ये कक्षा 8 की गणित का जो प्रश्नावली 2.1 है उसका पूरा सॉल्यूशन था। अगले वीडियो में हम किसी अगली प्रश्नावली के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को बस लाइक जरूर करें। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।